Hello everyone, welcome to Vediphile. तो आज हम बात करते हैं बच्चों ionic radii की। इससे पहले क्या पढ़ा था हमने? इससे पहले पढ़ा था एटॉमिक रेडियाई। वहां हमने इसके ट्रेंड्स देखे थे, किस तरह मेटल्स में नॉन मेटल्स में कोवेलेंट रेडियाई देखी जाती है, मेटलिक रेडियाई देखी जाती है, और उन दोनों को कंबाइन करके हमने बोल दिया था कि इन दोनों को कंबाइन करके हम एटॉमिक रेडियाई बोल सकते हैं। बात क्लियर है? तो आज हम स्टार्ट करते हैं ionic radii बच्चों। तो ionic radii स्टार्ट करने से पहले हमें सबसे पहले यह पता होना चाहिए कि आयंस क्या होते हैं बच्चों। तो क्या होते हैं आयंस, उसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं। तो बच्चों आप यहां पर देख पा रहे हैं एक सोडियम एटम, देख पा रहे हैं एक सोडियम एटम है यहां पर, उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, मतलब एक ऑर्बिटल व्यू दे रखा है आपको। बात क्लियर है? अब इस सोडियम एटम में से अगर मैं एक electron को बाहर निकाल देता हूं, अगर सोडियम एटम एक electron लूज कर देता है तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? वो सोडियम प्लस के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। That means positive charge ion के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। अब ऐसा क्यों हुआ? Because there is a loss of an electron. एक electron का लॉस हो गया है, और लॉस हो गया है तो क्या हुआ? Due to this the number of electron is decreases. Electron को बाहर निकाल दिया है, that means electron का नंबर क्या हो गया? डिक्रीज हो गया। मान लीजिए सोडियम के अंदर पहले 11 ही प्रोटॉन और 11 ही electron थे, बट जैसे ही एक electron बाहर निकाला तो अब मेरे पास electron 10 ही रह गए हैं, बट प्रोटॉन अब भी 11 ही है। इसलिए हमने क्या बोला कि प्रोटॉन का नंबर बढ़ गया है, इसलिए उसके ऊपर कौन सा चार्ज आएगा? सोडियम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। और उस पॉजिटिव चार्ज को क्या बोलते हैं बच्चों? उस पॉजिटिव चार्ज को बोला जाता है cation. क्या बोला जाता है? cation बोला जाता है। बात क्लियर है? अब मैं इसी तरह बात करूं कि मेरे पास कोई एटम है Cl atom, देख पा रहे हैं आप यहां पर, ये आपको Cl का एनर्जी लेवल डायग्राम दिख रहा है बच्चों। बात क्लियर है? अब इस Cl को हमने क्या किसमें कन्वर्ट कर दिया? इस Cl को हमने Cl minus के अंदर कन्वर्ट कर दिया। किसमें? Cl minus में कन्वर्ट कर दिया। Cl में माइनस कन्वर्ट क्यों किया? क्योंकि इसने एक electron को क्या किया है? एक्सेप्ट किया है बच्चों। आप देख पा रहे हैं एक electron इसके अंदर ऐड हुआ है और ये Cl minus में कन्वर्ट हो गया है बच्चों। बात क्लियर है? अब ये माइनस में कन्वर्ट क्यों हुआ? Because now the number of electron is more than proton, so atom bears negative charge. क्या हुआ यहां पर? यहां पर जो Cl था उसने electron ले लिया है, और electron ले लिया तो इस बार इलेक्ट्रॉन्स का नंबर बढ़ गया है। पिछली बार क्या था? एक electron सोडियम ने लूज किया था तो प्रोटॉन का नंबर बढ़ गया था क्योंकि electron का नंबर कम हो गया था। बात क्लियर है? और यहां पर क्या हुआ? यहां पर Cl ने एक electron ले लिया है अपने पास और वो किसमें कन्वर्ट हो गया है? वो कन्वर्ट हो गया है नेगेटिव चार्ज स्पीशीज के अंदर, और उस नेगेटिव चार्ज स्पीशीज को बोला जाता है बच्चों anion. क्या बोला जाता है उसको? anion बोला जाता है बच्चों। अब आप सबको भी कंफ्यूजन होता होगा बच्चों, मैं जब आपके क्ला-, आपकी तरह क्लास में था इलेवन ट्वेल्थ में, तो मुझे बहुत कंफ्यूजन होता था कि मैं cation और anion को कैसे याद रखूं। कभी cation मुझे नेगेटिव लगता था, कभी cation मुझे पॉजिटिव लगता था। तो मैंने बच्चों एक ट्रिक डेवलप कर ली। ट्रिक क्या डेवलप करी? मैंने anion को पकड़ लिया।
anion के अंदर आप क्या देख पा रहे हैं, ए एन आई ओ एन। तो एन से मैंने याद कर लिया कि एन से होगा मेरा नेगेटिव, तो मैं anion को क्या बोलने लगा, मैंने anion को बोल दिया नेगेटिव। बात क्लियर है? तो ये एक नॉर्मल तरीका है बच्चों कि किस तरह हम इनको याद रख सकते हैं कि कौन सा cation होगा और कौन सा anion होगा। anion में आप एन देख पा रहे हैं, that means anion मेरा नेगेटिव चार्ज होगा। बात क्लियर है कि किस तरह हम cation और anion के अंदर डिफरेंशिएट करेंगे। अब मैं बात करता हूं कि ionic radii का एस्टिमेट कैसे किया जाता है, कैसे मेजर किया जाता है कि किस तरह ionic radii को हम फाइंड आउट करेंगे। तो उसके लिए क्या करना पड़ता है बच्चों, उसके अंदर जो cation और anion के बीच की डिस्टेंस होगी, किसमें, आयोनिक क्रिस्टल्स के अंदर, उसके अंदर अगर हम cation और anion के बीच की डिस्टेंस को कैलकुलेट कर लें तो हमें ionic radii मिल जाएगी बच्चों, बिल्कुल मिल जाएगी। फॉर एग्जांपल मैं बात करता हूं NaCl crystal की। आप देख पा रहे हैं यहां पर क्या है, यहां पर एक NaCl crystal है। अब इस NaCl crystal के अंदर अगर मैं Na प्लस और Cl माइनस के बीच की डिस्टेंस को क्या कर लूं, कैलकुलेट कर लूं, तो मुझे ionic radii मिल जाएगी बच्चों। बात क्लियर है? क्या बोला मैंने, अगर इस क्रिस्टल के अंदर मैं Na प्लस और Cl माइनस के बीच की डिस्टेंस को कैलकुलेट कर लूं तो मुझे क्या मिल जाएगी, मुझे ionic radii मिल जाएगी। बात क्लियर है कि किस तरह ionic radii को कैलकुलेट किया जाता है। अब मैं बात करता हूं जनरल ट्रेंड की कि ionic radii का ट्रेंड क्या होता होगा। भाई वो लेफ्ट से राइट जाते इंक्रीज होती होगी या क्या होती होगी, ऊपर से नीचे आने पर इंक्रीज या डिक्रीज क्या होता होगा। तो जनरली ये देखा गया है बच्चों कि जो ionic radii का ट्रेंड है वो just similar to atomic radii ही होता है। जिस तरह हमने एटॉमिक रेडियाई में बोला था कि लेफ्ट से राइट जाने पर, लेफ्ट से राइट जाने पर एटॉमिक रेडियाई क्या होती है, डिक्रीज हो जाती है, और टॉप से बॉटम आने पर एटॉमिक रेडियाई क्या हो रही थी, इंक्रीज हो रही थी। इसी तरह अगर मैं ionic radii की बात करूं तो लेफ्ट से राइट जाने पर ionic radii भी डिक्रीज हो जाती है बच्चों, और ऊपर से नीचे आने पर ionic radii क्या हो जाएगी, हमारी इंक्रीज हो जाएगी। बात क्लियर है? तो हमने बात कर लिया बच्चों ट्रेंड क्या होता है, बट एक चीज यहां पर डिफरेंट होती है बच्चों, क्या होती है, अगर मैं बात करूं cation की, तो cation जो मेरा होगा वो उसके पेरेंट एटम से छोटा होता है बच्चों। क्या बोला मैंने, जो मेरा एक cation होता है मतलब पॉजिटिव चार्ज स्पीसीज होती है, वो अपने पेरेंट एटम से क्या होगा, छोटा होगा। ऐसा क्यों होगा, because it has fewer electron while its nuclear charge remain same. ऐसा क्यों होता है बच्चों? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अगर हम cation में, हमने किसी एटम को cation के अंदर कन्वर्ट किया है तो वहां से एक electron को बाहर निकाला है, एक electron को बाहर निकालते क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई। जैसे ही इलेक्ट्रॉन्स की कमी हुई बच्चों, दैट मींस प्रोटॉन के नंबर अब ज्यादा हो चुके हैं, और प्रोटॉन के नंबर ज्यादा हुए तो न्यूक्लियर चार्ज बढ़ गया बच्चों, और न्यूक्लियर चार्ज बढ़ गया दैट मींस अब वो electron को अपनी तरफ और तेजी से खींचेंगे, और और तेजी से खींचेंगे तो क्या हो जाएगा, उसकी साइज छोटी हो जाएगी। बात क्लियर है बच्चों कि क्यों cation की साइज उसके पेरेंट एटम से छोटी होती है।
फॉर एग्जांपल मैं बात करता हूं मैग्नीशियम एटम की। ये देख पा रहे हैं आप मैग्नीशियम एटम है हमारा, बात क्लियर है। अब अगर इस मैग्नीशियम एटम को मैं क्या करता हूं, इसके अंदर से एक electron को बाहर निकाल देता हूं और Mg प्लस वन में चेंज कर दिया है बच्चों। किसमें चेंज कर दिया है? Converted into positive charge ion. Positive charge ion के अंदर कन्वर्ट कर दिया है। अब आप क्या देख पा रहे हैं मैग्नीशियम के अंदर? मैग्नीशियम के अंदर देख पा रहे हैं कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स तो कम हो चुके हैं, बट नंबर ऑफ प्रोटॉन अब भी ज्यादा है। और नंबर ऑफ प्रोटॉन अगर ज्यादा होंगे तो Mg प्लस के अंदर जो nucleus होगा उसका nucleus चार्ज ज्यादा होगा, और nucleus चार्ज ज्यादा होगा तो क्या करेगा, वो आउटरमोस्ट electron को अपनी तरफ खींचेगा, और अपनी तरफ electron को अगर खींचेगा तो Mg प्लस की साइज छोटी हो जाएगी उसके पेरेंट एटम से। जबकि पेरेंट एटम के अंदर आप क्या देख रहे हो, नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ electron सेम है, दैट मींस वहां पर कोई साइज छोटी नहीं होगी, बट उसके cation के अंदर क्या हो गई, उस cation के अंदर साइज छोटी हो गई। बात क्लियर है? समझ में आया कि क्यों cation की साइज छोटी होती है उसके पेरेंट एटम से? और अगर इसके एक मैं प्रैक्टिकल एग्जांपल की बात करूं तो क्या होगा बच्चों, अगर मैं बात करता हूं सोडियम के एटॉमिक रेडियस की, अगर सोडियम के एटॉमिक रेडियस की बात करूं मैं तो वो होती है बच्चों 186 पिकोमीटर। कितनी होती है? 186 पिकोमीटर होती है। बात क्लियर है यहां तक? और अगर उस 180 उस एटॉमिक रेडियस को मैं ionic radius से कंपेयर करूं, किससे? उस एटॉमिक रेडियस को ionic radius से कंपेयर करूं तो वो होती है केवल 95 पिकोमीटर। मतलब जैसे ही सोडियम Na प्लस के अंदर कन्वर्ट हुआ तो उसकी साइज क्या हो गई, उसकी साइज छोटी हो गई। ये एक प्रैक्टिकल वैल्यू है बच्चों, जिससे हमें पता लगा कि एटम जो था हमारा पेरेंट एटम, उसकी साइज तो ज्यादा थी, बट जैसे ही उसमें से electron बाहर निकाला हमने तो उसके ionic radii क्या हो गई, उस सोडियम प्लस आयन की साइज छोटी हो गई। बात क्लियर है? तो ये बात थी बच्चों cation की। अब अगर मैं बात करता हूं anion की, the size of an anion will be larger than that of parent atom because the addition of one or more electron would result in increased repulsion. अब बच्चों anion के केस में क्या हुआ? Anion के केस में बच्चों हम बोल रहे हैं कि जैसे ही कोई पेरेंट एटम से anion का फॉर्मेशन होता है तो वहां पर साइज बढ़ जाती है बच्चों। क्या बोला मैंने? मान लीजिए मेरे पास कोई ये एक मेरा पेरेंट एटम है, क्या बोला मैंने? मेरे पास ये मेरा पेरेंट एटम है क्लोरीन। बात क्लियर है? इस क्लोरीन के अंदर जैसे ही मैं एक electron ऐड करता हूं बच्चों, तो जैसे आप देख पा रहे हैं anion में कन्वर्ट हो चुका है। anion में कन्वर्ट होने के बाद क्या हो गया, वहां साइज बढ़ गई है बच्चों। साइज क्यों इंक्रीज हुई बच्चों, उसका रीजन देखिए। साइज इसलिए इंक्रीज हुई क्योंकि उसके आउटरमोस्ट शेल में पहले सात electron थे। कितने थे? सात electron थे। जैसे ही एक electron और ऐड किया हमने, उस electron के ऐड करने के बाद वहां पर इलेक्ट्रॉन्स के बीच में रिपल्शन होने लगा। आप देख पा रहे हैं यहां पर रिपल्शन होने लगा, और रिपल्शन होने की वजह से वो electron अपने आप को दूर शिफ्ट करना चाह रहे हैं, अपने आप को दूर करना चाह रहे हैं, और जैसे ही वो अपने आप को दूर करने की कोशिश करेंगे तो साइज बढ़ जाएगी बच्चों। बात क्लियर है? साइज बढ़ जाएगी और साइज बढ़ गई तो हमने क्या बोल दिया कि किसी भी anion की साइज उसके पेरेंट एटम से क्या होगी, ज्यादा होगी। बात क्लियर है बच्चों कि किस तरह anion के अंदर हम साइज इंक्रीज कर रहे हैं। अगर मैं इसके प्रैक्टिकल वैल्यूज की बात करूं बच्चों, एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज की बात करूं, तो अगर मैं फ्लोरीन anion की बात करता हूं, F माइनस की बात करता हूं, तो वो होती है 136 पिकोमीटर। बट अगर मैं केवल फ्लोरीन एटम की बात करूं तो वो हमारी एटॉमिक रेडियस होगी 64 पिकोमीटर। तो आपने क्या देखा, जो मेरा फ्लोरीन anion है उसकी एटॉमिक रेडियस क्या है, उसकी ionic radius क्या है, ज्यादा है। जबकि हमारी एटॉमिक रेडियस की बात करूं मैं किसकी, अगर एटॉमिक रेडियस की मैं बात करूं तो वो मेरी कम आ रही है। बात क्लियर है? समझ में आया बच्चों आपको कि ionic radii और एटॉमिक रेडियाई क्या होती है, किस तरह उनकी वैल्यूज होती है। और हमारे पेरेंट एटम से अगर मैं cation को कंपेयर करता हूं तो cation छोटा होता है, बट अगर पेरेंट एटम से मैं उसके anion को कंपेयर करता हूं तो anion बड़ा होता है। बात क्लियर है बच्चों? अब बात करते हैं बच्चों आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज की, कि आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज क्या होती है। तो बच्चों नाम से ही क्लियर है, आइसो मतलब सेम और इलेक्ट्रॉनिक मतलब इलेक्ट्रॉन्स। ऐसी स्पीसीज जिसके अंदर सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे उन्हें हम क्या कह देंगे, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज। तो डेफिनेशन क्या हो जाएगी, when the two or more atoms and ions which contain the same number of electron we call them isoelectronic species. हम उन्हें क्या बोलेंगे, उन्हें आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज बोल देंगे। फॉर एग्जांपल मैं बात करता हूं O two minus, F minus, Na plus, Mg plus two, they all have same number of electron. और कितने electron है, 10 electron प्रेजेंट है बच्चों इन सबके अंदर। कितने प्रेजेंट है, 10 electron प्रेजेंट है। बात क्लियर है? But if we talk about their radii, their radii would be different because of their different nuclear charge. But अगर मैं इनकी रेडियस की बात करता हूं तो इनकी रेडियाई बच्चों डिफरेंट होगी। डिफरेंट क्यों होगी? क्योंकि उनके अंदर न्यूक्लियर चार्ज डिफरेंट डिफरेंट होगा। अगर मैं O2 माइनस की बात करूं वहां न्यूक्लियर चार्ज कुछ और होगा, F माइनस की बात करूं वहां न्यूक्लियर चार्ज कुछ और होगा। उस तरह हम इसकी क्या कर सकते हैं बच्चों, ionic radii बता सकते हैं। So the cation with the greater positive charge will have a smaller radius because of the greater attraction of the electron to the nucleus. क्या बोला मैंने बच्चों? मैंने ये बोला कि जो मेरे पॉजिटिव चार्ज स्पीसीज होंगे उनकी साइज क्या होगी, वो छोटी होगी। क्यों? अगर पॉजिटिव चार्ज जैसे जैसे बढ़ता जाएगा दैट मींस इलेक्ट्रॉन्स का नंबर कम होता चला जाएगा, और इलेक्ट्रॉन्स का नंबर कम हो गया तो न्यूक्लियर चार्ज बढ़ गया है, और न्यूक्लियर चार्ज बढ़ गया तो उस nucleus का बाहर वाले electron के ऊपर अट्रैक्शन बढ़ गया है, तो वो धीरे धीरे छोटे होते चले जाएंगे। बात क्लियर है? बट anion के केस में हमने क्या पढ़ा है, anion के ऊपर जितना ज्यादा नेगेटिव चार्ज होगा उसकी रेडियस उतनी ही बढ़ती जाएगी। क्यों? क्योंकि वहां पर रिपल्शन बढ़ता जाता है। बात क्लियर है? और जैसे ही रिपल्शन बढ़ेगा तो क्या हो जाएगी, उस anion की साइज इंक्रीज हो जाएगी, एक्सपेंड हो जाएगी। तो हमने क्या पढ़ा बच्चों आइसोइलेक्ट्रॉनिक में?
आइसोइलेक्ट्रॉनिक में हमने पढ़ा कि ऐसी स्पीशीज जिनके अंदर सेम नंबर ऑफ electron होते हैं वो मेरी आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज होती है। अगर उनकी मैं रेडियाई की बात करूं तो जो मेरे सेम नंबर ऑफ electron के अंदर जो कैटायंस होते हैं वो मेरे छोटे होते जाते हैं। अगर मेरे पॉजिटिव चार्ज की वैल्यू बढ़ रही है तो वो मेरे एटम छोटे होते चले जाएंगे, बट अगर नेगेटिव चार्ज की वैल्यू बढ़ रही है तो वहां पर मेरे जो एनायंस होंगे उनकी साइज बढ़ती चली जाएगी। तो बात समझ में आई बच्चों आपको? तो आई होप आप सबको समझ में आया होगा कि ionic radii, आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज कौन-कौन सी होती है। Thank you.